Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ aloo और pyaz ke pakode की recipe, जो कि बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। यकीन मानिए, आपने इससे पहले इसकी रेसिपी नहीं देखी होगी। आप इसका लुक और टेक्सचर देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा क्रिस्पी दिख रही है और ये बिल्कुल अंदर तक क्रिस्पी रहेगी। आपको मैं ये सामने से दिखाती हूँ। देखिए कितना परफेक्ट कलर आता है, परफेक्ट लुक आता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। और इसे बनाना बहुत ही आसान है, सिर्फ घर पे अवेलेबल सामान से बन जाएगी ये टेस्टी और कुरकुरी aloo ke pakode. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने आधी कप चने की दाल को भिगो लिया था और इसे हम दरदरा पीस लेंगे, बहुत कम पानी का इस्तेमाल करते हुए कुछ इस तरह से। तो चलिए इसे शिफ्ट कर लेते हैं एक बोल में और हम अब इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच ये इतना भिगोया हुआ चना का दाल और एक बड़े साइज़ का प्याज जिसे स्लाइस में काटा है थोड़ी मोटी मोटी, और एक आलू जिसे पतला पतला, आप जितना पतला हो सके काटे, ग्रेट ना करें, इस तरह से काट ले लंबाई में। ऐड कर देंगे स्वाद के हिसाब से हरी मिर्च, उसे भी लंबाई में काटा है, और धनिया का पत्ता फ्रेश ढेर सारा, और डालेंगे आठ से दस लहसुन की कलियां छिलके के साथ इस तरह कुटी हुई, और ऐड करेंगे हाफ टी स्पून अजवाइन, उसे फ्रेश घिस कर डालें तो बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। पिंच ऑफ बेकिंग सोडा डालेंगे, ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक लगभग हाफ टी स्पून। और इन सारी चीज़ों को आपस में मिलाते हुए अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो देखिए ये तैयार है। तो अब हम इसे मुट्ठी में उठा लेंगे और इसे गोल गोल इस तरह करते हुए पकौड़े का शेप देंगे। तो इसी तरह करें, थोड़े आलू थोड़े प्याज बाहर रहेंगे, बिल्कुल डरने की बात नहीं है, ये नहीं खुलेंगे और बहुत अच्छा टेक्सचर देंगे हमारे पकौड़े को। और तेल हमारा मीडियम लो गर्म है तो इसमें ऐड कर देते हैं अपने सारे पकौड़े को और इसे बिल्कुल नहीं टच करेंगे और इसी तरह पाँच मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे। और पाँच मिनट के बाद अब इसे हम इस तरह से चम्मच की मदद से पलट देंगे और पलटने के बाद फिर से इसे हमें पाँच मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर पकने देना है दूसरे साइड से भी। और उसके बाद फिर से इसे पलटते हुए तकरीबन दो मिनट के लिए इसे पकाया है और देखिए बिल्कुल तैयार है हमारा crispy aloo और pyaz ke pakode. आप इसका लुक और टेक्सचर सामने से देखिए, कलर भी कितना परफेक्ट आया है और यकीन मानिए ये अंदर तक कुरकुरी रहती है और टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो देखिए इसी तरह मैंने अपने सारे पकौड़ों को तल लिया है और आप लुक देख सकते हैं कितना परफेक्ट आया है। थोड़ी सी हरी मिर्च को भी फ्राई कर लिया है और आप देखिए हमारे पकौड़े, हमारे आलू और प्याज कितने ज़्यादा क्रिस्पी लग रहे हैं। सामने से देखिए कितना परफेक्ट टेक्सचर आया है और यकीन मानिए ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।